नमस्कार दोस्तों, आप सभी का aushadhi & Health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं phexin suspension के बारे में। यह जो दोस्तों phexin suspension है, यह छोटे बच्चों के लिए यूज की जाने वाली दवा है। यह दवा दोस्तों एक एंटीबायोटिक दवा है। आज हम इसी दवा के बारे में आपको जानकारी देंगे। इसका जो यूज है किन बीमारियों के लिए किया जाता है, इसमें जो है कौन सा ड्रग्स मिलाया गया है, इसके क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं और इसके डोज के बारे में बताएंगे, इसे कितना लेना होता है। आप जो है इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें, तभी आपको phexin suspension के बारे में सारी जानकारी मिलेगी। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। आपको जो है इस चैनल पे रोज़ाना दवा, घरेलू नुस्खे और health tips संबंधी जानकारियाँ मिलेगी। यह सस्पेंशन दोस्तों आपको मार्केट में एक सौ चार रुपये मिल जाएगा। इसे जो है ग्लैक्सो कंपनी बनाती है। इसमें दो-, दोस्तों cephalexin कंटेंट मिला हुआ है, जो कि दोस्तों एक एंटीबायोटिक ड्रग्स है। इस दवा का जो यूज है किन बीमारियों के लिए किया जाता है उसके बारे में बात करते हैं। यह जो है छोटे बच्चों को अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, जैसे स्किन में इन्फेक्शन हो, खांसी आ रही हो, ब्रोंकाइटिस की समस्या हो, टांसिल जैसी समस्या हो, गले में दर्द या सूजन हो, निमोनिया जैसी समस्या हो, गुर्दे में इन्फेक्शन हो गया हो, यूरिन में इन्फेक्शन हो गया हो, या फिर नाक में इन्फेक्शन हो, कान में इन्फेक्शन हो, इन सभी समस्या के लिए इस दवा का यूज़ किया जाता है। यह दवा दोस्तों कितनी मात्रा में यूज़ करनी है आपको बता दें। इसे जो है छोटे बच्चों को अढ़ाई एम एल से लेकर पाँच एम एल के बीच में देना है। आप वज़न के हिसाब से जो है इसका डोज चलता है। आप इसे डॉक्टर की सलाह के बाद ही आप इसका सेवन करें, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर आपकी स्थिति के अनुसार ही आपको डोज देगा। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इसे जो है अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है, जैसे उल्टी या मतली, दस्त, चक्कर आ सकता है, सिर दर्द जैसी समस्या हो सकती है, त्वचा पे लाल दाने निकल सकते हैं, ऐसी समस्या हो सकती है। अगर आपको इसमें से कोई भी समस्या लगे तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें।